ट्विटर ने अचानक से सभी को जख्का दे दिया है ट्विटर सी ओ इलान किया था कि ट्विटर 20 अप्रेल को लिगेसी अकाउंट से ब्लू टिक हट जाएगा आखिरकार ऐसा ही हुआ बड़े-बड़े सेलेब्रिटी से लेकर बॉलिवुड स्टार क्रिकेटर्स यहां तक क पॉलेटिकल लीडर्स एकाउंट से बलू टिक हट गया है ट्विटर का बलू टिक केवल उन उसे काउंट पर दिख रहा है जिन्हों ने ट्विटर ब्लू टिक सब्सक्रिप्षण लिया है इससे पहले ट्विटर वेरिफाइड ने यूजरस को यह याद दिलाना शुरू कर दिया था कि 20 अपरेल से उनके एकाउंट से ब्लू टिक वेरिफिकेशन मार्क हट जाएगा लेकिन जिन लोगों ने नयारूल फॉलू नहीं किया उनके एकाउंट से ब्लू टिक हट गया एलान मस्क ने जब से ट्विटर की कमान समाली है तब ही से उन्होंने ट्विटर में कई तरीके के बदलाव करने शुरू कर दिया हैं लेकिन उन से पहले ट्विटर पर ब्लू टिक वेरिफिकेशन मार्क, सेलेबरिटीज, पॉलिटिकल लीडर्स, गवर्मेंट और प्राइव से अकाउंट की तो उत्तर प्रदेश के सीम योगी आदितनाथ से लेकर बिहार के सीम नितिश कुमार तक का ब्लू टिक हट गया है इसके लिए पॉलिबूट सेलेबरिटीज में आमिताब बच्चन, शारु खान, आमिर खान जैसे एक्टर्स का ब्लू टिक हट गया और क्र चार्ज नहीं लिया जाता था लेकिन अलान मस्के आते ही कई बदलाफ कर दिये गए थे उन्होंने प्टर ब्लू टिक वेरिफिकेशन के लिए मंतरी चार्ज की अनौंस्मेंट कर दी है साथ ही अलग-अलग अकाउंट के लिए अलग-अलग वेरिफिकेशन चेक मार्क दिय जाने की अनौंस्मेंट कर दी है त्विटर की कमान समालने के बाद इलाउन ने इनके रिवेन्यू को बढ़ाने की कोशिश की है कमपनी ने नाई ट्यूटेर ब्लू सब्सक्राइब सर्विस शुरू कर दी है जिसके लिए यूजर्स को हर मेने 7 डॉलर यानि करीब 560 देना होगा वहीं एप और वेब यूजर्स के लिए सब्सक्रिशन सर्विस चार्च अलग है जो यूजर्स सब्सक्रिशन लेंगे उन्हें प्लेटफॉर्म फ्री यूजर्स के मुकाबरे ज्यादे फीचर्स की सुविधात देती है